हमारे देश में औरतों को लक्ष्मी का रूप माना जाता है और उन्हें घर की लक्ष्मी कहा जाता है। हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में पत्नियों को अर्धांगिनी का दर्जा दिया गया है, यानी कि पति का आधा अंग। बता दें आपको, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर किसी इंसान का भाग्य उसका साथ नहीं दे रहा है तो उनकी पत्नियों को ज़रूर कुछ उपाय करने चाहिए और ऐसे ही कुछ उपाय आज हम आपको बताने जा रहे हैं। बता दें आपको, अगर इन उपायों को पत्नी करना शुरू कर दे तो पुरुषों का भाग्य चमक सकता है और जीवन में खुशहाली आ जाएगी। चलिए बताते हैं आपको उन उपायों के बारे में। शास्त्रों में स्त्रियों को लक्ष्मी का दर्जा दिया गया है। कहते हैं स्त्री जो पूजा पाठ करती है, ऐसे में अगर औरत नियमित रूप से पूजा पाठ करती है तो उसका फल उसके पति को भी मिलता है और उसका बिगड़ा काम भी बनना शुरू हो जाता है। महिलाओं को रोज सुबह उठकर सबसे पहले स्नान करना चाहिए। इसके बाद महिला को धरती माता को प्रणाम कर पूरे घर की साफ सफाई करनी चाहिए। साथ ही हर रोज तुलसी को एक लोटा जल चढ़ाकर अपनी परेशानियां दूर करने के लिए रोज प्रार्थना करनी चाहिए। मान्यता है कि घर में तांबे के लोटे में जल रखकर पूरे घर में छिड़कने से घर का वातावरण शुद्ध रहता है और किसी भी तरह की नकारात्मक शक्तियां घर में वास नहीं कर पाती हैं। इसी तरह के उपाय लगातार कुछ दिनों तक करने से आपको घर में फर्क जरूर देखने को मिलेगा और घर में सुख समृद्धि का वास जरूर होगा। next nine spiritual से आरती की रिपोर्ट।